दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सब का फिर से एक न्यू वेकेंसी के साथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HOCL यानि हिंदुस्तान और्गिनिक केमिकल्स लिम्टेट की तरफ से डिप्लोमा और बी बीटेक वालों के लिए वेकेंसी आई हुई है यहाँ पर आपकी अलग अलग ब्रांचों के लिए वेकेंसी है आपकी डारेक्ट भरती है और यहाँ पर सेरली भी आपको काफी अच्छी मिलने वाली है और क्या बताया गया है इनके ओफिसल नोटिस में उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूटूब पर सबसे ज्यादा जोबस अबडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि सिविल इंजिनरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जोब का अपडेट आपसे मिसना हो और आप प्रीमियम टाइप जोबस के लिए हमारे टेलिग्राम चैनल और वाल्टसप ग्रूप को जरूर जोइन कर लें लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है तो हम हैं के ओफिसेल नोटिस पर नोटिस आपका हिंदुस्तान औरगिनिक केमिकल लिम्टेल्ट की तरफ से जारी किया गया है ये गॉर्मेंट ओफ इंडिया का इंटरप्राइज़ है अब बात कर लेते हैं यहां पर आपकी किस पोस्ट के लिए वेकेंसी रहेगी प्रिस्क्राइब्ट क्वालिफिकेशन आपसे क्या मागी गई है और इस पोस्ट को अपलाई करने के लिए आपके पास कितना मिनिमम एक्सपिरियंस होना जाहिए सबसे पहली पोस्ट यहां पर आपकी रहने वाली है सिविल इंजिनिर के लिए एजुकेसनल क्वालिफिकेशन में यहां पर आपको बताया है अगर आपने डिगरी या अत् innovation आपने वीबी टेट किया है सिविल इंजिनिरिंग में आप यहां पर eligible रहेंगे minimum experience में आपको बताया है minimum one year experience in the relevant field in a large industry preferable chemical, petrochemical, refinery plant और आगे यहाँ पर आपको और में करके दिया है अगर आपने कहीं पर भी एक साल की apprentice की है तो वो भी यहाँ पर आपकी AJ experience में count की जाएगी तो जिन भी दोस्तों ने हमारे B.B.Tech किया है civil engineering से और minimum आपके पास एक साल का work experience है या फिर आपने कहीं पर भी एक साल की apprentice की है आप इसके लिए interested होते हैं eligible होते हैं तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं अगली पोस्त यहाँ पर आपकी रहने वाली है junior operator process के लिए यहाँ पर आप से diploma मंगा गया है अगर आपने diploma किया है chemical या फिर petrochemical engineering में eligibility criteria यहाँ पर भी आपका same है अगर आपके पास एक साल का work experience है या फिर आपने एक साल की कहीं पर भी apprentice की है आप यहाँ पर eligible रहेंगे अब बात कर लेते हैं आपकी age limit के बारे में तो यहाँ पर maximum age limit आपकी 30 साल रखी गई है अगर आप SCHT, OBC, PWD या फिर ex-servicemen category में आती है तो यहाँ पर आप लोगों को age पर government rule के हिसाब से age relaxation मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं आपके contract period की तो basically post है यहाँ पर आपकी contract base पर रहने वाली है यह contract आपका 2 साल तक का रहेगा बाकी आपकी जैसी भी performance होगी या इनके पास requirement होगी उसके इसाब से आगे extend किया जाएगा अब बात कर लेते हैं आपके pay level के बारे में तो सबसे पहली post यहाँ पर आपकी जो रहने वाली है civil engineer के लिए यहाँ पर आपको salary 35,000 रुपे प्रतिमंथ मिलेगी अगली post यहाँ पर आपकी रहने वाली है junior operator process के लिए यहाँ पर salary आपको 25,000 रुपे प्रतिमंथ मिलेगी अब बात कर लेते हैं आपके selection process के बारे में तो selection process यहाँ पर आपका interview या फिर return test के आधार पर होगा यहाँ पर आपको important date में बताया है the interview return test for the post of civil engineer will be held on 26 December और दूसरी post यहाँ पर आपकी जो रहने वाली है junior operator process के लिए यहाँ पर बिलुकुल confirm है कि आपका selection process return test के आधार पर ही रहेगा इसके लिए आपको करना क्या है आपको जाना है हमारे telegram channel पर वहाँ पर आपको इस official PDF का link मिल जाएगा आप इसे download कर लिजिए देख सकते हैं यहाँ पर है आपका application form सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने photo लगाने है next यहाँ पर आपको लिखना है कि आप किस post के लिए यहाँ पर apply कर रहे हैं फिर आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना है next यहाँ पर आपको डियो भी लिखनी है और आपकी age यहाँ की जो cut off date है उसके हिसाफ से आपकी age कि लेकिनी हो रही है यहां पर आंपको लिखना है अगर आप सकते हैं और आगे यहां पर आपको अपना प्रिचन पर है with pin number के next यहाँ पर आपसे आपके contact detail पूछे गए हैं office residence mobile number next यहाँ पर आपको अपनी email id लिखनी है आधार number लिखना है यहाँ पर आपसे आपकी educational qualification के बारे में जानकारी मांगी गई है course आपका कौन सा है आपकी स्कूल या college या institute के पास आउठ है आपकी university या bold कौन सा है आपकी share के पास आउठ है main subject आपके कौन से है और आपके bbtec में आपका great division या percentage of mark कितना है next यहाँ पर आप से आपके experience के बारे में पूछा गया है नाम आपको लिखना है और address लिखना है उस organization का जहाँ पर आपने काम किया है आपको यहाँ पर designation लिखनी ही कि आपनी वहाँ पर किस post पर काम किया है कब से कब तक काम किया है area आपको यहाँ पर लिखना है next यहाँ पर आपको वहाँ लिएक्तिने के बाद आपको करना क्या है आपको यहाँ पर डेक डालनी है, signature करने हैं और इसके साथ में आपके जितने भी जरूरी document है, वो सारे आपको self test करने हैं और आपको यहाँ पर अपने original document भी लेने हैं और आपको पहुंच दाना है इनके official address पर तो जिन भी दोस्तोंने हमारे BB Tech किया है Civil Engineering से या फिर डिप्लीमा किया है Chemical या फिर Petrochemical Engineering से अगर आप इसके लिए interested होते हैं eligible होते हैं तो आप ये walking एंटेव्य ज़रूर attend करिए अभी के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका थैयंक्यू सुक्रिया वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सिविल इंजिनिरिंग के सबसे ज्यादा जोब सब गेट पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें